Let's look at another example. फिर Transportation Method को हम यूज़ करेंगे। There is another company जिन्होंने uh, ये अगेन Transportation Method को यूज़ करना है टू डेवलप अ प्लान। इसका जो डाटा है वो नेक्स्ट स्लाइड के अंदर दिया हुआ है और इसकी कॉस्ट हमने फाइंड करनी है कि इस प्लान की क्या कॉस्ट आएगी। Data is demand March, April, May, again three months का है डेटा। फोर फिफ्टी, फाइव फिफ्टी and seven fifty की डिमांड है। रेगुलर Production कैपेसिटी मार्च की थ्री हंड्रेड है, अप्रैल की फोर हंड्रेड है, मई की फोर हंड्रेड एंड फिफ्टी यूनिट्स है। Over time capacity each month fifty units की अवेलेबल है और सब कॉन्ट्रैक्टिंग की कैपेसिटी ईच मंथ हमारे पास टू हंड्रेड की अवेलेबल है। Beginning inventory in this case is fifty units. Regular time production cost अगर हम कॉस्ट को दे, देख लें तो फिफ्टी डॉलर्स पर यूनिट है। Over time cost is sixty five dollars per unit. Sub contracting is eighty dollars per unit. Carrying cost is one dollar. अगर हम एक यूनिट को एक पीरियड के लिए होल्ड करें तो वो उसकी एक डॉलर कॉस्ट पड़ेगी। बैक ऑर्डर कॉस्ट अब है हमारे इधर, that is four dollars. अगर हम बैक ऑर्डर कर लें कोई कोई नंबर ऑफ यूनिट्स जो कि हम उस पीरियड में मीट नहीं कर सकते, हम कहते हैं कि हम लेट से फर्स्ट पीरियड में मीट नहीं कर सकते, सेकंड पीरियड में उसकी Production करके फर्स्ट पीरियड के अंदर उसको यूटिलाइज करेंगे उसकी demand, that will be back order, तो वो उसकी फोर डॉलर्स की कॉस्ट हम इनकर करेंगे। This is basically again same format का टेबल जो कि हमने यूज़ कर रहे हैं और इसके अंदर हमने अब सारी कॉस्ट इनकॉर्पोरेट करनी है। जो हमारे कैपेसिटी है वो हमने ऑलरेडी इधर डाल दी है और this is our total capacity available. और ये जो चार सेल्स हैं इसके अंदर हमारी डिमांड होगी जो कि जब उनको सम करें तो इस कैपेसिटी के बराबर होनी चाहिए। This is the requirement of this method. इसके अंदर हमारी जो कॉस्ट हैं वो ये है कि बिगनिंग इन्वेंट्री की अगेन फर्स्ट पीरियड में यूज कर लें तो ज़ीरो होगी, सेकंड पीरियड में करें इस बार वन डॉलर है तो उसकी कॉस्ट वन पड़ेगी, बिगनिंग इन्वेंट्री को हम यूज़ कर रहे हैं। अगर उसको होल्ड करके थर्ड पीरियड में करें तो टू डॉलर्स होगी। Unused capacity again it will be zero throughout, सारी ऑप्शंस के हमारे जो अनयूज्ड कैपेसिटी रह जाएगी उसकी कोई कॉस्ट इनकर हम नहीं कर रहे। रेगुलर टाइम फिफ्टी डॉलर्स है, अगर फर्स्ट पीरियड में प्रोड्यूस करें और फर्स्ट पीरियड में कंज्यूम करें तो फिफ्टी डॉलर्स इनकर करेंगे। फर्स्ट पीरियड में प्रोड्यूस करें और सेकंड पीरियड में कंज्यूम करें, that means कि एक पीरियड के लिए होल्ड करें तो वन डॉलर एक्स्ट्रा पड़ जाएगा होल्डिंग कॉस्ट।
और अगर थर्ड पीरियड में उसी को कंज्यूम करें तो टू डॉलर्स एक्स्ट्रा पड़ जाएगा। इसी तरह ओवर टाइम का सिक्सटी फाइव डॉलर्स नॉर्मल है कॉस्ट, फिर उसके अंदर वन डॉलर पर पीरियड आप ऐड करते जाएंगे। सब कॉन्ट्रैक्टिंग एटी डॉलर्स है नॉर्मल, और फिर हर पीरियड में अगर होल्ड एक पीरियड कर लिया तो एक डॉलर ऐड हो जाएगा, दो कर लिया तो दो डॉलर्स ऐड हो जाएंगे। अब जो सेकंड पीरियड के अंदर Production होती है और सेकंड में कंजम्पशन तो अगेन नॉर्मल होगी, और एक पीरियड होल्ड किया तो वन डॉलर ऐड हो जाएगा। इसी तरह ओवर टाइम 65 एंड 66 की कॉस्ट आ जाएगी, देन 80 एंड 81 की कॉस्ट आ जाएगी, और फिर थर्ड पीरियड में Production और थर्ड पीरियड में कंजम्पशन इज द नॉर्मल जो कि हमारी कॉस्ट आ रही है। Now we have to look at the back order cost. अब ये है कि फर्स्ट पीरियड के अंदर हम मीट नहीं कर सके, लेट से हम सेकंड पीरियड में Production करते हैं और इस पीरियड में कंज्यूम करते हैं। रेगुलर Production हमने की सेकंड पीरियड में और फर्स्ट पीरियड की डिमांड मीट की, तो उसकी कॉस्ट क्या होगी? That will be 50 plus 4 which is 54 dollars, क्योंकि हमने जो हमारी बैक ऑर्डर कॉस्ट है वो फोर डॉलर्स पर यूनिट। इसी तरह हमने ओवर टाइम का किया तो 65 की जगह 69 हो जाएगी, और सब कॉन्ट्रैक्टिंग किया तो 80 की जगह 84 हो जाएगी। अगर यही हमने थर्ड पीरियड के अंदर कैपेसिटी यूटिलाइज कर कर फर्स्ट पीरियड की डिमांड मीट की तो उस केस के अंदर चार और डॉलर्स ऐड हो जाएंगे, क्योंकि दो पीरियड अब बैक ऑर्डरिंग के चले गए हैं। और इसी तरह ओवर टाइम के चार डॉलर्स और ऐड हो जाएंगे, 69 की जगह 73 हो जाएंगे। सब कॉन्ट्रैक्टिंग के भी चार ऐड हो जाएंगे, 84 की जगह 88 हो जाएंगे। इसी तरह अगर हम थर्ड पीरियड के अंदर हमारे पास कैपेसिटी है एक्स्ट्रा, सेकंड पीरियड में हम हमारी कुछ डिमांड बच गई थी तो उससे हम मीट करना चाहें तो फिर 50 प्लस 4 ये रेगुलर Production की होगी, 65 plus 4 which will be for over time, back order हमने उसका मीट किया, और sub contracting will be 80 plus 4, तो 84 डॉलर्स की हमें कॉस्ट पड़ेगी अगर हम बैक ऑर्डर एक पीरियड बैक ऑर्डर हम उसको करते हैं और उसके हम अपनी डिमांड मीट करते हैं। इसके अंदर important points, carrying cost is one dollar, unused capacity हमने डमी कॉलम कॉल किया हुआ है, uh, उसके अंदर उसकी कॉस्ट कोई नहीं होगी। It is just to make demand and supply equal.
इसके इसके अंदर बैक ऑर्डर्स आर अलाउड, इसलिए बैक ऑर्डर्स की सारी कॉस्ट हमने डाली हुई है। अगेन जो हमारे कॉलम के वो होंगे क्वांटिटी, वो एक्चुअली डिमांड है जो कि हमने मीट करनी है। And production will be allocated to the lowest cell first and then to the next lowest and so on until we meet the whole demand of that period.